Hello friends, welcome back to my channel home maker beauty and fitness. तो दोस्तों, Hairspa में पहली स्टेप होती है वो है हेयर ऑयलिंग की। हेयर ऑयलिंग से आ, हमारे स्कैल्प पर मसाज करने से हमारा स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और इससे हमारे बालों को you know regrowth होने में और हमारे बालों को बढ़ने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। साथ ही साथ हमारे बाल बालों का जो मॉइस्चर है वो रिटेन होने में मदद होता है हेयर ऑयल से। आप किसी भी हेयर ऑयल का यूज़ कर सकते हो जो आपको पसंद आ, हो। मैं onions onions hair oil use करती हूँ जो कि मैंने घर में ही बनाया हुआ है। उस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई है, आप वो चेक कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और ये ऑयल आपको अच्छे से मसाज कर करके एक घंटा अपने बालों में रखना है। You know hair wash करने से पहले आप अच्छी तरह से अपने बालों को you know इस हेयर ऑयल से मसाज कीजिए। और इसका स्टेप टू है वॉश करना, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने बालों को एक घंटे बाद अपने बालों को शैम्पू से वॉश करना है, ठीक है। वॉश करने के बाद क्या करना है, जब आपके बाल eighty to seventy to eighty percent सूख जाएंगे तब आपको अप्लाई करना है स्पा क्रीम। मैं यहाँ पर लॉरेल की स्पा क्रीम यूज़ करती हूँ। आप आपको ये क्रीम अपने बालों के छोटे छोटे सेक्शन लेकर आपको इस तरह से आपके बालों में अप्लाई करना है और आपके बालों को मसाज करना है। आप ऐसे छोटे छोटे सेक्शन लीजिए और थोड़ा थोड़ा करके अपने बालों को थोड़ा you know इस तरह से उसको मसाज कीजिए और इस तरह से आपको पूरे बालों को लगाना है और मसाज देनी है। इस क्रीम से क्या होता है, ये क्रीम बहुत हाइड्रेटिंग होती है जो हमारे बाल you know जैसे आपकी विंटर चलते हैं, विंटर में अपने बाल बहुत ही रूखे सूखे और बेजान हो जाते हैं। इसीलिए स्पा क्रीम से हमारे बालों में नई जान आती है, हमारे बालों you know हमारे बालों में हाइड्रेटिंग
है, मॉइस्चराइजर और हमारा बालों का जो मॉइस्चराइजर उड़ उड़ जाता है वो भी रिटेन होने में ये क्रीम बहुत ही यूज़फुल है। इसलिए हमको Hairspa तो महीने में एक बार तो हमको Hairspa करना ही चाहिए, उसके लिए हमको टाइम निकालना चाहिए। You know parlour में हम जाते हैं तो वो बहुत ही महंगा पड़ता है, पर हम घर में ही ये स्पा क्रीम ख़रीद के, जो कि बहुत ही नो पार्लर के मुकाबले बहुत ही सस्ता पड़ता है और इस तरह से हम घर बैठे ही ये you know hair spa कर सकते हैं और इसका रिज़ल्ट बिल्कुल ही पार्लर के Hairspa जैसा ही होता है। इसमें you know कोई शक नहीं कि हम घर बैठे ही अच्छी तरह से Hairspa कर सकते हैं, हमको पार्लर जाने की कोई ज़रूरत नहीं। बस हमको क्या करना है, ये लोरेल की Hairspa क्रीम हमको ख़रीदनी है जो कि आती है छः सौ रुपये में, क्योंकि अगर ये छः सौ रुपये की क्रीम है पर हमको ये चार पाँच बार you know चार पाँच बार इजीली चल जाएगी।
जो कि पार्लर के मुकाबले हमको घर में ही बहुत सस्ता पड़ जाएगा। फिर हमको ये क्रीम को एटलीस्ट थर्टी मिनट हमारे बालों को बालों में रखना है, ठीक है। फिर हमको क्या करना है, आ, हमको बालों को स्टीमिंग करना है। स्टीमिंग के लिए आप क्या कीजिए, एक टॉवेल लीजिए और उसको हॉट वाटर में you know डुबा डुबा के और उसको निचोड़ के अपने बालों को इस तरह से you know steam दीजिए। इससे क्या होगा, वो जो क्रीम है वो हमारे बालों के अंदर तक पेनेट्रेट होने में आ, मदद करेगी और इसका रिज़ल्ट और भी अच्छा आएगा। और पांचवी स्टेप है दोस्तों, आपको अपने बाल वॉश करने हैं और इस टाइम आपको शैम्पू नहीं लगाना है, कंडीशनर नहीं लगाना है, बस आपको सिंपल प्लेन वाटर से अपना बाल वॉश करना है। अब मैंने बाल वॉश किए हैं और मेरे बाल कम से कम seventy to eighty percent you know सूख गए हैं। अब मैं अपने बालों को as a heat protector aloe vera gel plus amla oil mix करके अपने बालों को लगा रही हूँ। अब आपके बाल you know आपके बाल स्टाइलिंग के लिए तैयार। आप जो जैसे चाहो वैसे आप अपने बालों को स्टाइल कर सकते हो, आप अपने बालों को स्ट्रेटनिंग कर सकते हो, अपने बालों को ब्लो ड्राई कर सकते हो या फिर एज it is natural भी रख सकते हो। तो आप जैसे चाहो वैसे अपने बालों को रख सकते हो। तो मेरा ये यहाँ पर Hairspa पूरा हो गया है। अब मैं अपने बालों को हल्का सा ब्लो ड्राई कर रही हूँ क्योंकि मेरे बाल बहुत ही अनरूली और थोड़ा फ्रीजी है। जब मैं ब्लो ड्राई करती हूँ तो थोड़ा बहुत टाइम हो जाते हैं, तो इस प्रकार मैं अपने बालों को स्टाइल करती हूँ। तो दोस्तों, आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक my video और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और प्लीज़ you know आपका Comment करना भी मत भूलिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please comment, like and subscribe. Thank you for watching. और मुझे वाकई में बहुत अच्छा लग रहा है ये स्पा करके, you know बाल बहुत ही हेल्दी और you know smooth लग रहे हैं। सो, दोस्तों, thank you for watching.